आज मैं आप सभी के लिए एक बहुत ये अच्छे से लिपम का रिव्यू शेयर करूंगी और ये जो लिपम है ये टिंट के साथ में आपको मिलता है जिसकी वज़े से आप अगर लिप्स पर लिप्स्टिक भी नहीं लगाना चाहते हैं तो आपका दोनों ही काम ये कर देगा इससे पहले भी मैंने इसी ब्रांड का एक लिपम का रिव्यू शेयर किया था और इससे पहले भी मैंने बहुत सारे लिपम के रिव्यू आप सबी के साथ में शेयर की हैं तो right now जिस लिपम की मैं बात करे हूँ वो है मैबलीन न्यू यूर का बेबी लिप्स कलर 16 आवर्स म इस तरीके की packaging में आता है packaging मैंने हटा दिया था मैं इसे काफी टाइम से use भी करने लगी हूँ तो ये जो lip balm है कुछ इस तरीके से cardboard packaging में आपको मिलता है सारी details आप इस पर देख सकते हैं ये जो lip balm है ये 4 vibrant tint में आपको मिलेगा तो एक lip balm मैंने आपको पहले ही इससे पहले review share किया था वो shade था और ये जो shade है ये मुझे उस समय नहीं मिला था तो मैंने फिर इसे wish list में डाला हुआ था और जब भी ये आया और मैंने इसे तुरंट से ले लिया है तो ये जो lip balm है इसका जो shade है ये है high line wine और SPF 20 के साथ में आपको ये मिलता है तो काफी अच्छी चीज है तो ये जो lip balm है कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा और इसका जो ये cap पर जो shade है बिलकुल वैसा ही tint आपको इसमें मिलेगा आप देख सकते हैं shade भी इस तरीके का है और मैं आपको इसे थोड़ा सा हाथ पर लगा करके दिखाती हूँ तो ये आप देख सकते हैं ये tint के साथ में आपको lip balm मिल रहा है तो बहुत अच्छी चीज है आपको अभी winter में lips dry भी नहीं लगेंगे और lips पर एक अलगी shining आपके रहेगी और साथ ही में ये tint वाला है तो आपको extra lipstick लगाने की भी need नहीं है तो जो लोग lipstick लगाना पसंद नहीं करते हैं तुरंसे उनको बस एक tint वाला lip balm चाहिए तो आप इसके साथ में definitely जा सकते हैं तो चलिए अब मैं ये जो lipstick है इसे remove करके आपको इसे लगा करके दिखाती हूँ तो lipstick को मैंने remove कर दिया है और अब ये जो lip balm है इसे में लगाती हूँ और आप देखीएगा कि जो मैंने make up किया हुआ है उसके साथ में भी lip balm से ही कितना अच्छा look निकल करके आएगा वो मैं आपको भी दिखा देती हूँ और कुछ इस तरीके से मैंने इसे open किया है और अब मैं इसे लगा लेती हूँ ये आप देख सकते हैं ये मैंने one swipe किया है और उसके बाद में आप इसका जो ये pigmentation वो देख सकते हैं और ये आप देख सकते हैं इसका जो look है विंटर्स के लिए तो काफी अच्छा मैं समस्ती हूँ इस product को और आप जो मेरे lips हैं वो काफी ज़ादा moisturize देख सकते हैं और lipstick लगाने की कही से कही तक need नजर नहीं आती है और आप इसे winter में तो definitely खरीद ही लीजे क्योंकि ये जो lip balm है ये lipstick का भी काम कर रहा है साथ ही मैं आपके lips को भी ये moisture करके रखता है secure करके रखता है और सबसे अच्छी चीज मुझे इस lip balm की लगती है कि ये SPF 20 के साथ में आपको मिल रहा है तो इससे अच्छी बात और हो ही नहीं सकती है और इसका जो MRP है ये है 175 रूपीज लेकिन ये 160 रूपीज में मुझे मिला था और इसकी जो shelf life है वो है 3 years तक आप इसे use कर सकते है और ये 16 hours तक आपके lips को moisture करके रखता है साथ ही में ये coconut oil के साथ में आता है and vitamin E भी इसके अंदर आपको मिलेगा और clinically formula के साथ में ये बना हुआ है तो आपको कोई भी दिकत वाली बात नहीं हो सकती है तो ये जो product है मुझे तो बहुत अच्छा लगा है आप देख सकते हैं लुक में एकदम से changes आ गया है आप lipstick मैंने lipstick भी हटा दी थी उसके बाद में मैंने ये lip balm लगाया है और overall जो मेरा makeup का जो look है वो भी एक अलगी तरीके का look आ गया है तो आपको जिसे ज़्यादा lipstick लगाने का shock नहीं है और lips पर एक tint भी रहना चाहिए तो आप definitely इस lip balm के साथ में जा सकते हैं इसका shade name मैं एक बार फिर से आपको mention कर देती हूँ ये जो shade है ये highlight wine तो आप इसको definitely खरीज सकते हैं और इसके पहले मैंने जो shade आपके साथ में शेयर किया था वो I think था manhattam mauze जो pink shade था वो भी मैंने उसका review भी मैंने share किया हुआ है अपने चैनल पर तो पहली बार अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो आप जरूर से मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए और वीडियो अगर आपको जरा भी इच्छा लगा है तो like कर दीजे शेयर कीजे इस वीडियो क और चेतना अज लाइफस्टैल चैनल को subscribe जरूर कर लीजिए